हेलो मेरा नाम डिश्यव चतुरगेदी है और आज का जो मैं टॉपिक लेक्क आऊ हूँ वो है फंक्शन्स फंक्शन्स आप प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं यह तेंथ क्लास लेकिन आपको पता नहीं था कि आप फंक्शन पढ़ रहें काफी इंट्रेस्टिंग टॉपिक है तो आज फंक्शन से स्टार्ट करेंगें सबसे पहले हुए एक एक ऍग्जीं से स्टार्ट करता हूँ फंक्शन समझाने से पहलेए उससे बेहतर समझ में आएगा माली जी आप और आपका friend है और कोई third person आता है और आप से पूछता है कि आप दोनों में क्या relation है तो आप बोलोगे कि हम दोनों friends है अप दोनों के बीच में friendship है तो friendship ने क्या किया आप दोनों लोगों को जोड़ के रखा आप दोनों को बान दिया function भी यही करते हैं पर functions इंसानों को साथ नहीं करते हैं functions दो sets को जोड़ते हैं अब set मतलब क्या set basically collection of objects or things जैसे चूडियों का set हो गया numbers का set हो गया ऐसे कही तरह कि आप set बना सकते हैं मैंने यह पर number का set लिया है तो मैंने कहा कि यह set बनाया उसको मैंने नाम दे दिया यह उसमें मैंने 3 number डाल दिया ठीक, दूसरा मैंने set लिया दूसरा set लिया मैंने set B उसमें मैंने कुछ number डाल दिया यह ना 4 if you observe आप देखेंगे कि यह set और यह set एक दूसरे से जुड़े हुए x square के द्वार अगर आप a के elements का square करेंगे तो b के elements करेंगे अगर मैं 1 का square करूँ तो 1 2 का square करूँ तो 4 और 3 का square करूँ तो 9 इस condition में set A और set B दोनों जुड़े हुए है x square के द्वारा इसी x square को function कहा जाता है ठीक है तो function की definition यह दी मैं बताओ तो वो कुछ ऐसी होगी if there are 2 non empty sets minimum 2 होने चाहिए 3-4 भी हो सकते है if there are 2 non empty sets and if they are related with each other through a rule that rule is known as function 2 non empty set होने चाहिए उनमें कुछ ने कुछ element होने चाहिए और वो 2 set अगर यदि किसी भी rule के द्वारा ज़रूर नहीं x is square हो mod x भी चलेगा x cube चलेगा e to the power x चलेगा sin x चलेगा कोई भी function हो सकता है उससे अगर ये 2 set जुड़े हुए है तो वो rule function कहलाता है यदि मैं यहाँ पे elements बदल हो 4 और 9 को मैंने मिठागे यहाँ पे 8 27 कर दिया इस condition में x square function नहीं है क्योंकि 1 गा square करूंग 2 का square करने पर मुझे 4 मिलना चाहिए तो इस case में x square function नहीं है 2 sets के लिए यदि मैं यहाँ पे cube कर देता हो सपोस कर लेते एक set दिया हुआ है मेरे पास उस set में मुझे दे रखे है 1,2,3 ले लेते चलो यही set ले लेते है और function मालो मुझे दे दिया है x to the power 5 x to the power 5 ले लो x to the power 4 ले लो कुछ भी ले लो ऐसा तो function x to the power 4 दिया हो और एक set दिया है a function क्या करता है मुझे उस set से मिलवा देगा जो set इससे जुड़ा हुआ है ठीक है कैसे यदि मैं एक एक element पे मैं function लगा हुआ है ना एक-एक element पे function लगा है मतलब है कि एक-एक element यहां पे मैं रखता जाओगा तो 1 की power 4 कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा तो एक 1 आगया 2 की power 4 करूआ तो कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा और 3 की power 4 करूआ तो कितना हो जाएगा 81 हो जाएगा ठीक है तो इन तीनों को मिलाके मैंने एक set बनाया 1, 16 और 81 उसको नाम ने दिया B तो आप set A और B जुड़ गया है ठीक है आप suppose कीजिए कि आप set एक-एक element है ठीक है आप set एक-एक element है आप भार गए तो उपर से आपके उपर सूरत की रोशनी आगी ठीक है अब ऐसा मानो कि तुम object हो मतलब आप set एक element हो और जो sun है वो function है ठीक है तो जब function आपके act करेगा तो क्या image form होगी ठीक है मतलब यदि sun यह आपके है और उसने आपके act किया तो एक image form होगी same function के case में है जो set A के elements है उनको objects का जाता है और जो set B के elements उनको image का जाता है अब यह इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई बार confused हो जाता है कि कोई rule function है कि नहीं है जैसे कि for example एक चीज ध्यान में रखी गया कि दो objects की same image हो सकती है for example एक यह duster है और इसी के similar एक दूसर object है दूसरा कोई box है अगर दोनों की shadow obtain करो तो दोनों same आएगी तो it is possible कि दो objects की same image हो सकती है लेकिन एक इडश्टर की दो image नहीं हो सकती ठीक है it is impossible तो function में भी ऐसा ही है for example जैसे अगर यहां पे one कि कोई भी एक ऐसा rule है जिसमें one one से भी related और one 16 से भी related है तो इस condition में function नहीं होगा ठीक है तो आगे का हम continue करेंगे आज मैंने function के बारे बताया ऐसे यह function के types होते हैं और detail में दीरे दीरे करके आगे की series में आपको बताऊंगा Thank you